हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में हिंदी के 100 काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे और जो भी बच्चे इस 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो उनके बोर्ड परीक्षा में 35 से 40 प्रश्न इसी वीडियो से आएगा, हूबहू लड़ेगा। जैसे सामाजिक विज्ञान का पेपर लड़ा था, जो पढ़ाए थे उसमें से पूरा लड़ गया था, वैसे ही ये भी पेपर पूरा का पूरा लड़ेगा। इसमें से 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से पैंतीस से चालीस प्रश्न आपका लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंत तक देखना है और इसमें जो भी प्रश्न आपको याद नहीं होगा तो उसे आपको याद करने का कोशिश करना है और बिल्कुल आप लोग ध्यान से देखिएगा। एक बार फिर से हम आपको बता रहे हैं, और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है। तो ये तमिलनाडु में स्थित है, इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि काशी किसकी पाठशाला है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि काशी किसकी पाठशाला है। तो जो काशी है यह संस्कृति की पाठशाला है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि ननकाना साहब का संबंध किससे है। यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ननकाना साहब का संबंध किससे है, तो गुरु नानक से है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और गुरु नानक कौन है, तो ये सिखों के प्रथम गुरु है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर। चार नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि लौट कर आऊंगा फिर पाठ की कौन सी विधा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लौट कर आऊंगा फिर पाठ की कौन सी विधा है, तो ये कविता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर कहाँ के विद्वान थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न आएगा ही आएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर कहाँ के विद्वान थे, तो ये जर्मनी के विद्वान थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण हम आपको 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न यहाँ पे करवाएंगे। इससे 35 से 40 प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो उसे आप लोग याद कर लीजिएगा। जैसे सामाजिक विज्ञान का पेपर लड़ा था फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग, वैसे ही ये भी लड़ेगा। तो आप लोग को वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, छह नंबर।
छह नंबर प्रश्न है कि कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। तो कान भरना मुहावरे का सही अर्थ होता है निंदा करना, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर, सात नंबर प्रश्न है कि अनामिका का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो अनामिका है ये कवित्री हैं और कवित्री अनामिका का जन्म कहाँ हुआ था, तो मुजफ्फरपुर में हुआ था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है और ये प्रश्न आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि ये प्रश्न आएगा, फर्स्ट सीटिंग हो या सेकंड सीटिंग हो, किसी भी सीटिंग में ये प्रश्न आएगा ही आएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। तो जो रोन नदी है ये फ्रांस में स्थित है, यानी इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे नौ नंबर, नौ नंबर प्रश्न है कि संतु किसके कारण से कांप रहा था। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि संतु किसके कारण से कांप रहा था, तो ठंड के कारण से कांप रहा था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे दस नंबर, दस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी आएगा ही आएगा कि टॉलस्टॉय कौन थे। यहाँ पे आपको बताना है कि टॉलस्टॉय कौन थे। तो जो टॉलस्टॉय थे ये क्या थे, एक रूसी लेखक थे, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर प्रश्न है कि तीन बेटे की मां कौन थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये और ये भी प्रश्न आएगा ही आएगा कि तीन बेटे की मां कौन थी, तो सीता थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न है कि घनानंद ने किस मार्ग को अत्यंत सीधा व सरल कहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि घनानंद ने किस मार्ग को अत्यंत सीधा व सरल कहा है, तो प्रेम मार्ग को कहा है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर, तेरह नंबर भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा, जो हम बता रहे हैं उसे आपको याद रखना है और ये सौ प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, तो एक भी प्रश्न आपको स्किप नहीं करना है, सौ के सौ प्रश्न आप लोग रट जाइए। यहाँ पे देखिए तेरह नंबर प्रश्न है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है, तो किसान मजदूर हैं, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर, चौदह नंबर प्रश्न है कि कुमार गंधर्व क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कुमार गंधर्व क्या है, तो जो कुमार गंधर्व है ये शास्त्रीय गायक है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इसमें जो सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको करवा रहे हैं वो काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस का, और आपका पेपर फर्स्ट सीटिंग में हो या सेकंड सीटिंग में हो उससे कोई भी मतलब नहीं है। आप लोगों के परीक्षा में पैंतीस से चालीस प्रश्न हूबहू टकराएगा, एकदम हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। जैसे सामाजिक विज्ञान का लड़ा था बिल्कुल वैसे ही ये भी लड़ेगा। तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है, इस वीडियो को आपको मजाक में नहीं लेना है, हम यहाँ पे सीरियस आपको बोल रहे हैं। आगे देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न, पंद्रह नंबर प्रश्न है कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किसने किया है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किसने किया है, तो गुरु नानक ने किया है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि एक वृक्ष की हत्या किस काव्य संग्रह से संकलित है। यहाँ पे आपको बताना है कि एक वृक्ष की हत्या किस काव्य संग्रह से संकलित है, तो इन्हीं दिनों से है, इसे आपको याद रखना है। यह भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए, ये भी काफी महत्वपूर्ण है कि मंगू को लोग कहां भर्ती कराने की सलाह दी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मंगू को लोगों ने कहां भर्ती कराने की सलाह दी, तो अस्पताल में भर्ती कराने की सलाह दी, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि अशोक वाजपेयी ला शत्रुज में कितने दिनों तक रहे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अशोक वाजपेयी ने अशोक वाजपेयी ला शत्रुज में कितने दिनों तक रहे, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये उन्नीस दिनों तक रहे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर प्रश्न है कि मराठी किस भाषा में लिखी जाती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मराठी किस भाषा में लिखी जाती है, तो देवनागरी भाषा में लिखी जाती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि रसखान दिल्ली के बाद कहाँ चले गए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रसखान दिल्ली के बाद कहाँ चले गए, तो ब्रजभूमि चले गए, इसे भी आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि उर्वशी किसकी कृति है। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा। और ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू आएगा, एकदम हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो उर्वशी किसकी कृति है, तो ये दिनकर की कृति है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था, तो मध्य प्रदेश में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न देख लीजिए। तेईस नंबर प्रश्न है कि बीस के दांत कहानी के मुख्य पात्र कौन है। यहाँ पे आपको बताना है कि बीस के दांत कहानी के मुख्य पात्र कौन है, तो खोखा है, और खोखा का दूसरा नाम क्या है, कासू है। तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि परीक्षा में पूछ लेता है कि खोखा का दूसरा नाम क्या है, तो कासू है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। वीडियो को आप लोग प्लीज शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर।
चौबीस नंबर प्रश्न की झोपड़ी और महल की लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है? और ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा, ये हमारा गारंटी है कि झोपड़ी और महल की लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है, तो महल वाले जीतते हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर प्रश्न है कि नाखून किसका प्रतीक है। यहाँ पे आपको बताना है कि नाखून किसका प्रतीक है, तो जो नाखून है ये पशुता के प्रतीक है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर प्रश्न है कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर चुपचाप चुप, यहाँ पे देखिए चुपचाप कोने में खड़ा हो जाता था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। प्रश्न 26 नंबर था कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर चुपचाप कोने में खड़े हो जाता था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 27 नंबर, 27 नंबर प्रश्न है कि नाखून किसका प्रतीक है। यहाँ पे आपको बताना है कि नाखून किसका प्रतीक है, तो ये रिपीट हो गया है, तो नाखून जो है ये पशुता का प्रतीक है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 28 नंबर, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जापान पर परमाणु बम गिराया गया। यहाँ पे आपको बताना है कि जापान पर परमाणु बम किसने गिराया, तो अमेरिका ने गिराया, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सभी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। यहाँ पर देखिए 29 नंबर प्रश्न कि ढहते विश्वास कहानी के केंद्र में है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि ढहते विश्वास कहानी के केंद्र में है, तो बाढ़ की समस्या है, इसे आपको याद रखना है। बस आप लोग एक बार शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। तीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, तीस नंबर प्रश्न कि दूसरे के इशारों पर भटकने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, तो दूसरों के इशारे पर भटकने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, तो मूढ़ लोग कहते हैं, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न, इकतीस नंबर प्रश्न ये भी 100% आपके परीक्षा में आएगा, फर्स्ट सीटिंग हो या सेकंड सीटिंग। यहाँ पे देखिए बहादुर कहाँ का रहने वाला था, यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर कहाँ का रहने वाला था, तो जो बहादुर था ये नेपाल का रहने वाला था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न देख लीजिए कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहाँ से मिलते हैं, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख यानी शुरुआती लेख कहाँ से मिलते हैं, तो दक्षिण भारत से मिलते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। का, सभी काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न प्लीज आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। यहाँ पे देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न है कि जारशाही कहाँ थी, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि जारशाही कहाँ थी, तो जो जारशाही थी ये रूस में थी, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जो रूस के राजा होते थे उसे जार बोला जाता था। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौंतीस नंबर, चौंतीस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था, तो लखनऊ में हुआ था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
पैंतीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए कि पंडित बिरजू महाराज कितने साल के थे तो उनकी पिता का देहांत हो गया। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो कितने साल के थे तो उनके पिताजी का देहांत हो गया, तो साढ़े नौ साल के थे, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। वीडियो को आप लोग एक बार शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। यहाँ पे देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न है कि बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है, तो मुहर्रम का नाम जुड़ा है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ये भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर, सैंतीस नंबर प्रश्न है कि लाल शत्रुज क्या था। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो लाल शत्रुज क्या था, एक ईसाई मठ था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर प्रश्न है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता है, तो मछली मांगना चाहता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर, उनतालीस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है, तो ये महात्मा गांधी जी की है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर, चालीस नंबर प्रश्न है कि गांधी जी ने गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है, तो अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे इकतालीस नंबर, इकतालीस नंबर प्रश्न है कि एक वृक्ष की हत्या में कवि किसे बचाने की बात करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक वृक्ष की हत्या में कवि किसे बचाने की बात करता है, तो घर को भी बचाने की बात करता है, शहर को भी बचाने की बात करता है, देश को भी बचाने की बात करता है, यानी सभी को बचाने की बात करता है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर कि किस, यहाँ पर देखिए किस नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था। ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा कि किस नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था, तो देवी नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर, तिरालीस नंबर प्रश्न है कि लौट कर आऊंगा फिर कविता में कवि कहाँ लौटने की बात करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लौट कर आऊंगा फिर कविता में कवि कहाँ लौटने की बात करता है, तो बंगाल में लौटने की बात करता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। लास्ट में हम आपको काफी अच्छी बात बताने वाले हैं, तो आप लोग लास्ट तक वेट कीजिएगा और जो भी बच्चा लास्ट तक वेट करेगा उसे बहुत ही अधिक सीख मिलेगा और परीक्षा में उसे बहुत ही फायदा करेगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर, चौवालीस नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा का अपनी बहू से किसको लेकर विवाद था? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मंगम्मा को अपनी बहू से लेकर किससे विवाद था, तो पोते से पोते को लेकर विवाद था, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर, पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था, तो रंगप्पा था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे छियालीस नंबर प्रश्न देख लीजिए कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारत का संविधान किसने लिखा है, यह भी आपको याद रखना है अलग से कि भारत का संविधान किसने लिखा है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा है, तो यह भी प्रश्न आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। आगे देखिए यहाँ पे सैंतालीस नंबर प्रश्न, सैंतालीस नंबर प्रश्न कि प का उच्चारण स्थान क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि प का उच्चारण स्थान क्या है, तो प का उच्चारण स्थान क्या होता है, ओठ होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और हिंदी व्याकरण का अलग से भी सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न मिलेगा, सौ सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न का दो क्लास मिलेगा, तो उसे भी देख लीजिएगा, तो वो भी आपका क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। बस यहाँ पे आपके सभी क्लास मिलते रहेंगे, बस ask class यूट्यूब चैनल से आप लोग बने रहिए और हम पे भरोसा कीजिए, एक भी प्रश्न इससे बाहर नहीं आएगा, इसका हम गारंटी लेते हैं। आगे देखिए यहाँ पे अड़तालीस नंबर, अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि सूरदास शब्द में कौन सी संज्ञा है। यहाँ पे आपको बताना है कि सूरदास जो शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा है, तो सूरदास क्या है, नाम है, और नाम किस में आता है, तो व्यक्तिवाचक में आता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे उनचास नंबर प्रश्न, उनचास नंबर प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो रोन नदी है ये कहाँ स्थित है, तो जो रोन नदी है ये फ्रांस में स्थित है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे पचास नंबर प्रश्न, पचास नंबर प्रश्न है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते हैं, और इसे आपको याद रखना है क्योंकि ये प्रश्न आने वाला है। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन है बुद्ध, बी ऑप्शन है कबीर, सी ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, तो इन तीनों को मानते हैं, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे इक्यावन नंबर प्रश्न, इक्यावन नंबर प्रश्न है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है, तो निर्लज अपराधी नाखून को कहा गया है, और ये प्रश्न हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है, सौ प्रतिशत ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में रहेगा, एकदम हूबहू ऐसे ही रहेगा कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है, तो नाखून को कहा गया है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बावन नंबर प्रश्न देखिए, बावन नंबर प्रश्न है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है, तो बेरोजगारी है, और ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हूबहू रहेगा, ये भी हमारा गारंटी है। आगे देखिए यहाँ पे तिरपन नंबर, तिरपन नंबर भी प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू रहेगा कि सच्चा भारत कहां बसता है, तो जो सच्चा भारत होता है ये गांव में बसता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे चौवन नंबर प्रश्न, चौवन नंबर प्रश्न है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप है। यहाँ पे आपको बताना है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होना चाहिए, तो दूध पानी के मिश्रण की तरह होना चाहिए, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे पचपन नंबर प्रश्न, पचपन नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते हैं, तो गौड़ देश के लोग यानी बड़े बड़े नख पसंद करते थे, नाखून पसंद करते थे। ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे छप्पन नंबर प्रश्न देख लीजिए। छप्पन नंबर प्रश्न है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था। यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र क्या था, तो ना यहाँ पे देखिए नाखून था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे संतावन नंबर प्रश्न देख लीजिए। संतावन नंबर प्रश्न है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो लेखिका होगा, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अंठावन नंबर प्रश्न देख लीजिए। अंठावन नंबर प्रश्न है कि दारिस क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस क्या है, तो दारिस क्या है, सोने के सिक्के हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे उनसठ नंबर प्रश्न देख लीजिए। उनसठ नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है। यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण देश कौन सा है, तो अपना देश भारत है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए साठ नंबर प्रश्न, साठ नंबर प्रश्न है कि पिताजी किससे नाराज थे। यहाँ पे आपको बताना है कि जो पिताजी थे ये किससे नाराज थे, तो दीदी से नाराज थे, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इकसठ नंबर प्रश्न देख लीजिए कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है, तो जो हिरोशिमा है ये कहाँ स्थित है, तो ये जापान में स्थित है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और हिरोशिमा पर ही परमाणु बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा, तो ये भी आपको याद रखना है। बासठ नंबर प्रश्न देखिए कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था, तो गिरधर लाल जो थे वो सेन साहब की फैक्ट्री में क्या थे, तो किरानी थे, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे तिरसठ नंबर प्रश्न, तिरसठ नंबर प्रश्न है कि विशाल भारत में किस चीज का खान है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि विशाल भारत में किस चीज का खान है, तो यहाँ पे देखिए कोयले का खान है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चौसठ नंबर प्रश्न देख लीजिए, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न रहेगा ही रहेगा कि मदन किसका बेटा है। यहाँ पे आपको बताना है कि मदन किसका बेटा है, तो जो मदन है ये गिरधर लाल का बेटा है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देख लीजिए यहाँ पे पैंसठ नंबर प्रश्न, पैंसठ नंबर प्रश्न ये हंड्रेड परसेंट आपके बोर्ड परीक्षा में रहेगा कि सेन साहब अपने बेटा खोखा को क्या बनाना चाहते थे। यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे, तो इंजीनियर बनाना चाहते थे, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देख लीजिए यहाँ पे छियासठ नंबर प्रश्न, छियासठ नंबर प्रश्न की वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे, तो दक्षिण अफ्रीका गए थे, इसे आपको याद रखना है। यह भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सड़सठ नंबर प्रश्न देख लीजिए कि उगते सूरज का देश किस देश को कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उगते सूरज का देश किस देश को कहते हैं, तो जापान को कहते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न देख लीजिए, अड़सठ नंबर प्रश्न है कि निम्न में से हरफ का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पे आपको बताना है कि हरफ का पर्यायवाची शब्द कौन है, तो हरफ का पर्यायवाची शब्द अक्षर होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देख लीजिए उनहत्तर नंबर प्रश्न, उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई, तो लूह से हुई, इसे आपको याद रखना है। यह भी प्रश्न आने वाला है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सत्तर नंबर प्रश्न देख लीजिए कि निर्मला कौन थी। यहाँ पे आपको बताना है कि जो निर्मला थी ये कौन थी, तो निर्मला कौन थी, लेखक की पत्नी थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर, इकहत्तर नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि बिरजू महाराज के यहाँ पे देखिए बाबूजी के साथ बिरजू महाराज का अंतिम प्रोग्राम कहाँ हुई थी, तो मैनपुरी में हुई थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद बहत्तर नंबर प्रश्न देख लीजिए कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा, तो प्रेम होगा, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद तिहत्तर नंबर प्रश्न देख लीजिए कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो अभिनेत्री होगा, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चौहत्तर नंबर प्रश्न देख लीजिए कि बहादुर का स्वभाव कैसा था। यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर का स्वभाव कैसा था, तो जो बहादुर था वो कर्मठ और ईमानदार था, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देख लीजिए यहाँ पे पचहत्तर नंबर प्रश्न, पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है, तो ढहते विश्वास कहानी का मुख्य पात्र कौन है। पचहत्तर नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है, तो लक्ष्मी है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर, छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है। ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न आएगा ही आएगा कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है, तो ईश्वर पेटलीकर ने लिखा है। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न देख लीजिए, ये काफी महत्वपूर्ण है कि तीन बेटे दो वक्त की रोटी एक माँ किस कहानी की पंक्ति है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि तीन बेटे दो वक्त की रोटी एक माँ किस कहानी की पंक्ति है, तो धरती कब तक घूमेगी की पंक्ति है। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे अठहत्तर नंबर प्रश्न, अठहत्तर नंबर प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है कि मंगम्मा से कर्ज कौन मांग रहा था। यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा से कर्ज कौन मांग रहा था, तो रंगप्पा मांग रहा था। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 79 नंबर, 79 नंबर प्रश्न है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है, तो पर्यावरण बिगड़ता है। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे अस्सी नंबर प्रश्न, अस्सी नंबर प्रश्न है कि कवि जंगल को क्या होने से बचाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कवि जंगल को क्या होने से बचाना चाहता है, तो क्या होने से, मरुस्थल होने से बचाना चाहता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे इक्यासी नंबर प्रश्न, इक्यासी नंबर प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा आपके परीक्षा में कि दूर से कौन ललकारता है। यहाँ पे आपको बताना है कि दूर से कौन ललकारता है, तो दूर से कौन ललकारता है, तो वृक्ष ललकारता है, जो चौकीदार वृक्ष है वो ललकारता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बयासी नंबर प्रश्न, ये भी काफी महत्वपूर्ण है कि कौन प्राचीनतम भाषा है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन प्राचीनतम भाषा है, तो जो संस्कृत है ये क्या है, प्राचीनतम भाषा है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे तिरासी नंबर प्रश्न, तिरासी नंबर प्रश्न है कि प्लेटो और कांट थे महान, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये बोर्ड एग्जाम 2021 में 100% आएगा ही आएगा, जो आपका परीक्षा होगा यहाँ पे एक दिन बाद। यहाँ पे देखिए प्लेटो किस, यहाँ पे देखिए प्लेटो और कांट महान थे, क्या महान थे, तो ये महान दार्शनिक थे, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे चौरासी नंबर प्रश्न, चौरासी नंबर प्रश्न है कि नखधर मनुष्य आज किस पर भरोसा कर रहा है। यहाँ पे आपको बताना है कि नखधर मनुष्य आज किस पर भरोसा कर रहा है, तो एटम बम पर कर रहा है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पचासी नंबर प्रश्न देख लीजिए, पचासी नंबर प्रश्न है कि जिसके शेखर पर चंद्र हो उसे क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जिसके शेखर पर चंद्र हो उसे क्या कहते हैं, तो उसे चंद्रशेखर कहते हैं, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियासी नंबर, छियासी नंबर प्रश्न की वाणी कब विष के समान हो जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि वाणी कब विष के समान हो जाता है। तो वाणी विष के समान कब होता है? राम नाम के बिना होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट रहेगा, ये हमारा गारंटी है। और जितना भी प्रश्न हम आपको बताए हैं इसमें से पैंतीस से चालीस प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हूबहू आएगा। सतासी नंबर प्रश्न देखिए कि अमावस्या का विलोम शब्द क्या होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि अमावस्या का विलोम शब्द क्या होगा, तो पूर्णिमा होगा, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठासी नंबर, अट्ठासी नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि भूतकाल के कितने भेद होते हैं। हम व्याकरण का यहाँ पे अलग से यहाँ पे वीडियो लाएंगे तो उसे आप लोग जरूर देखिएगा। व्याकरण से भी प्रश्न रहेंगे तो व्याकरण भी आपको देखना जरूरी है, तो व्याकरण का हम अलग से यहाँ पे प्रश्न लाएंगे अधिक। यहाँ पे देखिए भूतकाल के कितने भेद होते हैं, तो भूतकाल के छह भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नवासी नंबर, ये भी प्रश्न आएगा आपकी परीक्षा में कि कवि ने प्राजन्य किसे कहा है, तो कवि ने प्राजन्य किसे कहा है, बादल को कहा है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे नब्बे नंबर, नब्बे नंबर प्रश्न है कि मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है, तो ये जर्मन भाषा से क्या है, अनुदित है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे इक्यानवे नंबर प्रश्न, इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते हैं, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को मानते हैं। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बानवे नंबर, बानवे नंबर प्रश्न है कि भारत माँ के श्रेष्ठ मुख का तुलना कवि ने किससे किया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत माँ का श्रेष्ठ मुख का तुलना कवि ने किससे किया है, तो छायायुक्त चंद्र से किया है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरानवे नंबर, तिरानवे नंबर प्रश्न है कि मिट्टी की आबोध मूर्ति कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मिट्टी की आबोध मूर्ति कौन है, तो मिट्टी की आबोध मूर्ति कौन है, जनता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ये भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा आपके बोर्ड परीक्षा में। आगे देखिए यहाँ पे चौरानवे नंबर प्रश्न, चौरानवे नंबर प्रश्न है कि गरीब बस्तियों में क्या हुआ। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गरीब बस्तियों में क्या हुआ, तो गरीब बस्तियों में धमाके से देवी जागरण हुआ। ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पंचानवे नंबर प्रश्न कि जो कुछ नहीं जानता उसे क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो कुछ नहीं जानता है उसे क्या कहते हैं, तो अज्ञ कहते हैं। और जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं। तो ये दोनों ही आपको यहाँ पे याद रखना है।
आगे देखिए यहाँ पे छियानवे नंबर प्रश्न, छियानवे नंबर प्रश्न है कि आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो गुस्सा होना होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद संतानवे नंबर प्रश्न देख लीजिए कि प्रविशेषण किसकी विशेषता को बताता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रविशेषण किसकी विशेषता को बताता है, तो विशेषण की विशेषता को बताता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद अंठानवे नंबर प्रश्न देख लीजिए, ये प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट रहेगा, ये हमारा गारंटी है कि कवि ने माली मालिन किसे कहा है। यहाँ पे देखिए कवि ने मालिन माली किसे कहा है, तो मालिन किसे कहा गया है, तो राधा जी को कहा गया है, और माली किसे कहा गया है, तो कृष्ण को भी कहा गया है। तो ये ऐसे भी प्रश्न रहता है कि कवि मालिन किसे कहे हैं, तो कवि मालिन राधा को कहे हैं। और एक ऐसा भी प्रश्न रहता है कि कवि माली किसे कहे हैं, तो माली यहाँ पे कृष्ण जी को कहा गया है। तो ये दोनों प्रश्न ऐसे भी याद रखना है कि कवि ने मालिन माली किसे कहा है, तो राधा कृष्ण को, और अलग अलग भी आपको याद रखना है कि कवि मालिन किसे कहा है, तो राधा जी को, और माली किसे कहा कहा है, तो कृष्णा जी को। तो ये अलग अलग भी आपको याद रखना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए निन्यानवे नंबर प्रश्न, निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है। यहाँ पे आपको बताना है कि नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है, तो ये व्यक्ति चरित्र है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सौ नंबर यहाँ पे प्रश्न देख लीजिए कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे आस्तिक कहते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे नास्तिक कहते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। तो हम यहाँ पे देखिए अब आपको काफी महत्वपूर्ण बात बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए हम आपको सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न इसमें से करवाए हैं, तो इसमें पैंतीस से यहाँ पे देखिए चालीस प्लस यहाँ पे क्या होगा, ऑब्जेक्टिव प्रश्न हूबहू आएगा, ये हमारा गारंटी है। तो इसे तो सबसे पहले अभी आपके पास टाइम है, बीच में एक दिन का गैप है, उसके बाद टाइम है आपके पास, तो इसे आपको क्या करना है, काफी अच्छी तरीके से याद कर लेना है। और जो जो प्रश्न इसमें से आपको याद नहीं है उसे आपको लिख के नोटबुक एक नोट बना लेना है एकदम जल्दी से। और जो प्रश्न आपको याद, मान लीजिए कि ये प्रश्न नहीं याद है तो इसका यहाँ पे क्वेश्चन लिख लीजिए, और इसका बस यहाँ पे बी वाला ऑप्शन है तो यहाँ पे ऑप्शन लिख लीजिए। बस आप लोग एक एक बार उसका रिवीजन करते रहिएगा तो ये याद रहेगा, और इधर उधर आपको भटकने की जरूरत नहीं है। यहीं पे अगर आप लोग सभी प्रश्न देख लेते हैं तो आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। अगर आपको सौ में से पचास बनाना है तो आप लोग पचास आराम से टिक करके आइएगा, किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ये हमारा गारंटी है। तो इस पे वीडियो आते रहेगा आपका। अब यहाँ पे हिंदी का बाकी है और संस्कृत का बाकी है, और आठ मार्च का यहाँ पे देखिए जो सामाजिक विज्ञान का यहाँ पे पेपर हुआ था कल तो फर्स्ट सीटिंग वाला, यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा कि फर्स्ट सीटिंग वाला, द्वितीय पाली वाला नहीं, जो प्रथम पाली का परीक्षा था वही बस एक कैंसिल हुआ है, द्वितीय पाली का परीक्षा कैंसिल नहीं हुआ है, ये आपको ध्यान में रखना है। सिर्फ फर्स्ट सीटिंग का यहाँ पे जो प्रथम पाली का पेपर हुआ है वो कैंसिल हो गया है, तो इसका भी तैयारी करवाया जाएगा। आठ मार्च का इसका पेपर होगा तो इससे भी तैयारी करवाया जाएगा। लेकिन आपका यहाँ पे अब हिंदी और संस्कृत का पेपर है तो इसे आप लोग काफी अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए। और जितना भी हम आपको प्रश्न बता रहे हैं वो बोर्ड एग्जाम में हूबहू लड़ रहा है और ये सभी प्रश्न लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। तो जितना भी हम यहाँ पे आपको प्रश्न बताए हैं उसे आपको याद रखना है। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ पे देखिए बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा। जब तक आप ऑल पे नहीं दबाइएगा नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगा और जब भी क्लास होगा तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा, आप क्लास नहीं देख सकते हैं। तो इसीलिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पे आपको दबाना बहुत ही जरूरी है। और यहाँ पे अस्सी हजार प्लस सब्सक्राइबर हो गए हैं, मात्र सौ एक लाख सब्सक्राइबर में बस बीस हजार सब्सक्राइबर कम है। तो आप चाहेंगे तो एक दो दिन में हो जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और बच्चों के पास पहुंचे और हमारा भी कुछ इतना मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं तो आप लोग भी हमारे लिए कुछ कर सकते हैं, तो आप लोग जरूर कीजिए। जो भी बनता है आपसे वो हमारे लिए हमारे लिए कीजिए और हमसे जो बन रहा है वो हम आपके लिए कर रहे हैं, हम बहुत ही ज़्यादा कुछ आपके लिए कर रहे हैं। तो आप लोग को ऐसे ही विश्वास बना के रखना है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस वीडियो को प्लीज एक बार हम लास्ट बार आपसे बोल रहे हैं कि इस वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों से बोलिएगा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक लाख सब्सक्राइबर यहाँ पे हमारा हो जाए तो बहुत ही हमें खुशी होगी। और थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। और जो भी इस इस चैनल पर वीडियो आएगा आप लोग लगातार देखते रहिएगा, अगर एक भी वीडियो मिस होगा तो आपका उससे घाटा होगा, तो इसीलिए आपको लगातार वीडियो जो जो आएगा वो आपको देखना है। और ये नहीं कि शुरू का एक देख लीजिए, देख लीजिए और अंत का नहीं देखे, नहीं, पूरा वीडियो को देखिएगा, पूरा आप लोग देखिएगा तो आपका प्रश्न जो होगा वो रिवीजन होगा और अंतिम दिनों में रिवीजन ही काम आता है, तो रिवीजन आप लोग करते रहिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.